एक न्यू कॉन्सेप्ट कर रहे हैं, बहुत ध्यान से देखिएगा। Preference share capital redeem by conversion. पहले मतलब समझिए क्या है, फिर आगे देखेंगे, है ना। मतलब समझते हैं फिर आगे देखेंगे। लास्ट क्लास का ही डाउट, सारे ही क्वेश्चन कराऊंगा, डाउट बचेगा ही नहीं अब आपका। सारा ही क्वेश्चन करेंगे, डाउट तो बचने वाला है ही नहीं। सर कन्वर्जन मतलब क्या होता है तो समझिएगा। कन्वर्जन का मतलब है कि जैसे आपके पास आपने मेरी कंपनी में preference share पैसे लगाए, जैसे कि preference share पैसे लगाए सपोज करो पचास हजार, आपने मेरी कंपनी के अंदर पैसे लगाए पचास हजार रुपए, तो मैंने इशू कर दिया पचास हजार शेयर। तो जैसे ही आपको पचास हजार आपने रुपए लगाए, आपने मुझे दिए पचास हजार रुपए, लो सर पचास हजार रुपए लो, तो अब मेरी जिम्मेदारी है इस पैसे को मैं वापस करूंगा, क्योंकि लॉ हमें बिल्कुल भी परमिशन नहीं करता कि आप इस पैसे को अपने पास जिंदगी भर रखेंगे। लॉ कहता है इसको वापस आपको करना ही करना है, कितने साल के बाद? ट्वेंटी ईयर के बाद। तो लॉ ये नहीं कहता कि आप उसके कैश में ही वापस करिए, लॉ ये कहता है कि उसको सेम अमाउंट का बेनिफिट दे दीजिए, चाहे आप, बस उसका ये कहना है कि 20 साल के बाद preference share बैलेंस शीट में नहीं दिखना चाहिए, उसका ये कहना है। यानी सर मैं उसके वापस करने के बदले अगर मैं बात करूं तो उसको मैं कैश में भी वापस कर सकते हैं। जी हाँ, कैश बैंक एक ही बात है। तो अभी तक जितने भी आपने सवाल किए हैं सभी में मैंने बैंक से ही वापस किए हैं। दूसरा ऑप्शन ऑल्टरनेट देते हैं। अब लॉ की वजह से एक शेयर होल्डर ऐसा है, मान लो एक शेयर होल्डर ऐसा है, वो कहे कि भैया हमारा कंपनी से इतना लवा-, लगाव है, हमें कंपनी इतना सारा बेनिफिट दे रहा है, इतना कमा के दे रहा है, हम नहीं लेना चाहते पैसे, हम तो नहीं लेंगे पैसे। मतलब शेयर होल्डर आगे से कह रहा है कि मुझे नहीं चाहिए पैसा, आप क्यों दे रहे हो। तो ऐसे सिचुएशन में कंपनी क्या करता है, इसको ऑप्शन देता है। ऑप्शन क्या देता है कि एक काम करते हैं हम ना, आपको एक नए वाला preference share दे देते हैं, न्यू preference share फिर से मैं इशू कर देता हूं, तो आपके पुराने वाले छीन लेता हूं और आपको नए वाला preference share दे देता हूं। जिससे होगा क्या सर, होगा ये सरकार के रूल को भी फॉलो कर लिया कि हमने preference share को वापसी कर लिया। मान लेते हैं पुराने वाला जो preference share था वो दस परसेंट वाला था, अब हम आपको साढ़े नौ परसेंट वाला preference share दे देते हैं। एक तो ये हो गया। दूसरा हम एक काम करते हैं, preference share नहीं, आपको हम क्या दे देते हैं, इक्विटी शेयर कैपिटल।
दोनों बातें हो सकती है। तो यानी मैं आपके पैसे इन कैश में ना रिटर्न करके बदले में मैं आपको या तो preference share दे दूंगा या फिर मैं इक्विटी शेयर दे दूंगा, या एनी काइंड मैं आपको कंपनसेट कर सकता हूं। तो ऐसे सिचुएशन में होगा क्या, ऐसे सिचुएशन में हमने गवर्नमेंट के रूल को भी मान लिया, हमारा काम भी चल गया। तो जब हम कैश के अलावा आपको शेयर्स दे देते हैं, इक्विटी शेयर दे देते हैं, तो इसको बोला जाता है preference share को रिडीम कर लिया by conversion, by payment of cash नहीं, बाय कन्वर्जन से कर लिया। अब जब कन्वर्जन से करते हैं तो पहला रूल आपको ध्यान रखना है, सेक्शन 62 क्या कहता है कि भैया अगर आप कन्वर्जन से कर रहे हो तो आप जो सीआरआर बनाते हो उसकी कोई आवश्यकता नहीं है। यानी in case of preference share redemption by conversion no need to create CRR account. उस केस में आपको सीआरआर की टेंशन खत्म हो जाती है। तो पहला सवाल सीआरआर आपको नहीं करना, लेकिन redemption की क्या एंट्री होगी। मान लो मैं इस पचास हजार के ही वापस करूंगा, यही एग्जांपल ले लूं, और मैंने आपको वचन, आपको मैंने क्या कहा कि मैं एक काम करता हूं, मैं आपको इक्विटी शेयर कैपिटल दे देता हूं। अगर मैंने कहा इक्विटी शेयर कैपिटल दे देता हूं तो सवाल यहां पे दो आ जाते हैं। सर आप इक्विटी शेयर कैपिटल जो दोगे वो एट पार दोगे या फिर वो कैसे दोगे, एट प्रीमियम दोगे। दो सवाल बन गए यहां पे। तो एट पार वाले भी अभी देख लेते हैं क्या एंट्री होगा और एट प्रीमियम वाले भी देख लेंगे क्या एंट्री होगा। अगर मैं आपके पेमेंट करने के लिए तैयार हूं कैश में छोड़ के इनमें, तो बाय कन्वर्जन है, तो पहले मैं आपके शेयर को रिडीम करूंगा। मान लेते हैं पहले 10% preference share था, तो मैं करूंगा 10% preference share कैपिटल, कितने रुपए। अब सवाल होता है कि आपको सिर्फ और सिर्फ 85 वापस करना है या ज्यादा करना है। अगर सिर्फ 85 वापस करना है तो 2 आ जाएगा यहां पे क्या, preference share होल्डर जी आपको 85 देने हैं। लेकिन मैं कहूं कि मैं आपको 50 के अलावा ज्यादा देना चाहता हूं तो क्या आ जाएगा यहां पे बताओ, सिक्योरिटी प्रीमियम आ जाएगा। तो चलो मैं मान लेता हूं कि मैं ज्यादा नहीं देना चाहता, या मान लेते हैं कि मैं आपको ज्यादा दूंगा। कितना ज्यादा दूंगा आपको, 5-10% ज्यादा दे देते हैं आपको। मैं चाहता हूं कि 10% ज्यादा दूं, तो क्या होगा यहां पे, सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट डेबिट हो जाएगा हमारा कितने से, 5000 से। और भाई आपका नाम जो है वो है preference share होल्डर, और आपको मिलेंगे टोटल 55,000 रुपए। मिले नहीं है इसका मतलब मिलेंगे आपको 55,000 रुपए। सर अगर आपको 55,000 रुपए मिलेंगे तो आप मुझे बता दीजिए कि इसका पैसे देंगे क्या देंगे। अगर पैसे देना होता तो एक साधारण सी एंट्री करते, preference share holder account debit to bank account.
और उस केस में सीआरआर भी बनाना पड़ता। अब तो सीआरआर भी नहीं बनाना तो उसकी टेंशन है ही नहीं कि कितना रिजर्व है, क्या फ्रेश इशू है। मैंने कहा कि मैं आपको फ्रेश इशू कर दूंगा, तो मैंने कहा preference share holder account debit, ये डेबिट तो होगा क्योंकि ये लाइबिलिटी खत्म करना है सर। कितने का लाइबिलिटी खत्म करना है? पचपन हजार का। और मैं टू कर दूंगा sir, to equity share capital पचपन हजार। मैं केस नंबर वन इसलिए लिख रहा हूं क्योंकि मैं ये वाला करके दिखा रहा हूं वन में पार, तो मैं पचपन हजार का दे दूंगा। तो ये हो गया बाय कन्वर्जन। लेकिन सर एक एंट्री तो अब भी रह गया सिक्योरिटी प्रीमियम को राइट ऑफ करने का, तो मैं कर दूंगा एसपी टू एसपी, ये तो करेंगे ही करेंगे, दैट इज पांच हजार रुपए। इस बेसिक सी एंट्री कोई सवाल बुक का नहीं है, ये मैंने अपनी तरफ से एग्जांपल लिया और वही करा दिया, समझ में आया? तो कन्वर्जन बहुत बड़ा रोल नहीं है, बहुत सिंपल सा पॉइंट है, ठीक है ना। तो मेरे हिसाब से तो उससे तो ज्यादा आसान है क्योंकि यहाँ सीआरआर के अंदर आपको दिमाग नहीं लगाना। अगला, अगर इन केस आप बोलो सर प्रीमियम पे करते तो क्या होता, मान लो मैंने कहा कि आपको दस परसेंट प्रीमियम पे दिया जाएगा, तो सर जैसे ही प्रीमियम पे होता तो पहला आपका सवाल होता आपको नंबर ऑफ शेयर्स निकालने पड़ते, नंबर ऑफ शेयर्स निकालने पड़ते सर। नंबर ऑफ शेयर्स मतलब कैसे निकालेंगे, preference share holder को कितना पैसा देना है डिवाइडेड बाय आपका इशू प्राइस, इशू प्राइस। अच्छा सर, तो सवाल में preference share holder को देना कितना है हमारा पचपन हजार, क्योंकि प्रीमियम पे है, और वापसी में हम आपको इशू प्राइस क्या है मेरा दस रुपए एक्स्ट्रा में दस परसेंट, यानी मैं शेयर दस रुपए का तो ग्यारह रुपए, तो यहां पे नंबर आएगा हमारा पचपन सौ। कुछ बच्चे कह रहे हैं सर ग्यारह कहां से आया, मेरा जो शेयर है ना वो दस रुपए का शेयर है और उसके ऊपर दस परसेंट प्रीमियम लगाओगे तो मैं अपनी कंपनी का जो इक्विटी शेयर दूंगा वो ग्यारह का दूंगा। तो इशू प्राइस का मतलब जितने का इक्विटी शेयर आपको मिलेगा, इसका मतलब इशू प्राइस ये है। अगर मैं अपना शेयर कंपनी का दस रुपए का ही दूं तो डिवाइडेड बाय दस रुपए ही होगा, लेकिन जब मैं डिवाइडेड बाय दस रुपए करूंगा तो उससे कोई रिजल्ट नहीं निकलेगा, अमाउंट घूम फिर के वही आ जाना है। जैसे अगर मैं यहां पे भी नंबर निकालने लगूं तो पचपन हजार करूंगा और डिवाइडेड बाई कितना करूंगा दस, तो पचपन सौ आ जाएगा। अल्टीमेटली लास्ट में आप दस से तो मल्टीप्लाई करोगे ही, तो घूम फिर के कहां पहुंच गए वहीं पे। लेकिन यहां पे ऐसा नहीं होगा। तो मुद्दे की बात यहां पे यह है सर नंबर निकालना क्या जरूरी है? जी हाँ, नंबर निकालना जरूरी है। पहली एंट्री में कोई बदलाव नहीं होगा, पहली एंट्री यही रहने वाला है, बस दूसरी एंट्री में बदलाव होने वाला है। क्या बदलाव होगा, क्या चेंजेस होगा दूसरी एंट्री में, वो समझिए आप। सेकंड एंट्री में जो चेंजेस होने वाला है वो सिर्फ चेंजेस होने वाला है preference share holder account debit. Sir कितने रुपए? पचपन हजार। और to equity share capital, sir equity share capital देंगे इस नंबर के हिसाब से। अच्छा ये पांच हजार आएगा, ये पांच हजार आएगा। तो हम जो देने वाले हैं वो इस इक्विटी के हिसाब से देने वाले हैं, दैट इज पांच हजार और इनटू में टेन, यानी पचास हजार रुपए देंगे। और सर preference शेयर होल्डर तुम्हें सिक्योरिटी प्रीमियम पे हमने दिया है तो सिक्योरिटी प्रीमियम आ जाएगा, दैट इज पांच हजार इंटू में टेन, और ये आ गया हमारा कितना, पचास हजार रुपए आ गया। तो पांच हजार आएगा, मैंने एक जीरो ज्यादा लगा दिया है ना, पांच हजार आ गया। तो ये preference share का हो गया redemption. सेम इसकी जगह बोला जाता कि आपका preference share redemption हो रहा है by issue of preference share ही, तो जहां इक्विटी लगा है वहां पे क्या आ जाएगा, यहां पे वो वाली एंट्री नहीं करना, bank account debit to share application से कोई मतलब नहीं है, डायरेक्ट कैपिटल दे दो इक्विटी का। समझ में आई बात आपको?